जो मैं कहानी सुनाने जा रही हूँ, इसे कहानी कहूँ या अपने द्वारा लिखे गए कुछ शब्द कहूँ, ये इसका टॉपिक है, इसका टाइटल है बदलते समय से लेकर अभी तक महिलाओं की स्थिति में कितने बदलाव आए हैं। तो इस लेख के ज़रिए मैंने अपने जो मुझे फील होता है, जो मुझे लगता है, वही आप सभी लोगों के बीच साझा किया है। उम्मीद है कि आप सभी लोगों को बुरा नहीं लगेगा। अक्सर बचपन में दादा दादी के कहानी किस्सों में सुना करते थे उनके ज़माने की कई सारी बातें, कई ऐसे किस्से जो सुनकर बड़ा आनंद आता था और हमें लगता जैसे कोई कहानी सुनाई जा रही है। दादी बताया करती थी किस तरह से वो मीलों दूर चलकर घास व लकड़ियां काट लाया करती थी और सुबह जाकर शाम को ही लौटती थी। उस समय गाड़ी की ना तो सुविधा थी और ना ही इतना धन हुआ करता था। महिलाएं स्वयं से ही सुबह उठकर नहा धोकर दिया बाती कर बच्चों और घर के बड़ों के लिए खाना बनाकर कुछ हल्का नाश्ता कर घास और लकड़ियों की तलाश में निकल जाती और मीलों का रास्ता तय करती और अपने साथ छोटी सी गठरी में रखती कुछ चावल या खाजे। भूख लगने पर सभी महिलाएं वही मिल बांट के खाती और प्यास लगने पर धारों और नौलों का पानी पीती और शाम को थकी हारी घर आने के बाद फिर से घर के कामों में जुट जाती, जैसे चाय पानी बनाना, बर्तन मांजना, रात के खाने की तैयारी करना। और यही दिनचर्या उनके दैनिक जीवन की थी, फिर चाहे गर्मी हो, सर्दी हो या फिर बरसात हो। आधुनिक समय में भी बहुत कुछ बदलाव आए हैं। गांव में लोग पढ़े लिखे होने लगे हैं, सड़कें गांव तक पहुंच चुकी है, गाड़ी की सुविधा भी हो गई है और महिलाएं शिक्षित होने के साथ साथ रोजगार में भी हैं। पर कहीं ना कहीं देखा जाए तो महिलाओं की अवस्था में अभी भी कुछ खास सुधार नहीं हुआ है। आज भी कुछ प्रतिशत महिलाएं जो कामकाजी और घरेलू दोनों ही हैं, सुबह उठकर नहा धोकर दिया बाती कर सभी घर के बच्चों और बड़ों के लिए खाना तैयार कर अपने काम पर जाती हैं। दिन भर ऑफिस में काम करने के बाद शाम को वापस घर में आकर वही घर के कामकाज में जुट जाती हैं। वैसे देखा जाए तो प्राचीन काल से कई सदियों से समय बदला, वातावरण बदला, सोच भी बदली, लेकिन आज भी महिलाओं की स्थिति में कोई बदलाव नहीं हुआ है। आज भी उनकी स्थिति वही है और महिलाएं भी शांत स्वभाव से सारे काम इतनी सहजता से करती हैं मानो उन्हें कोई थकान ही ना हो। सच में महिलाएं महान होती हैं। वो कहते भी तो है ना, वो ऊष्मा है, ऊर्जा है, प्रकृति है, पृथ्वी है। वो ऊष्मा है, ऊर्जा है, प्रकृति है, पृथ्वी है, क्योंकि वही तो आधी दुनिया और पूरी स्त्री है, क्योंकि वही तो आधी दुनिया और पूरी स्त्री है।